गुड मॉर्निंग स्टुएंट्स तो सेंथ क्लास में हमारा चैप्टर फैस्ट है वो कंप्लेट हो चुका है आप उसकी वीडियो है वो हमारे यूटूब चैनल सतकारी ओनलाइन क्लासिज में देख सकते हैं दो लेक्षर बनाए हैं इसके दोनों देख लेना तो उसमें पू प्लांट कैन प्रिपेर देर आउन फूड बाई दी प्रोसेस ओफ फोटो सिंतेसिस आप सबने चैप्टर एक में पढ़ाओ अध्याय एक में पढ़ाय की जो पोद अपना बोजन ने प्रकासन सेलिशन की प्रकिरिया के दवारा त्यार करते हैं बट अनिमल्स कैन नोट पर या जन्तू है वो अपना बोजन किसे लेते हैं पादपो से लेते हैं पोदो से लेते हैं आइधर डियक्टली बाई इटिंग प्लांट या तो सिधा पोदो को खाकर या इन पोदो को खाकर जो इन पोदो को खाते हैं तो यानि कि जो परतेक्स या अपरतेक्स रुप से जि कुछ ऐसे जन्तु हैं जो वो दे और जन्तु दोनों खाते हैं रिकाल डैट आल और इंक्लोडिंग हुमें रिक्वाइर फुड फूर गरोथ हम सब को पता है कि हुमेंस को मानाव को या जितने भी जन्तु हैं सब को गरोथ के लिए यानिकि वर्दी के लिए रिपेर मरमत के वर्दी फंक्षनिंग ओव दापोडि और शरीर के कार्य करने के लिए बोजन की आव सकता होती है और जो अनिमल्स का नियूट्रीशन है वह उन्सका पोश्ण है यानि जन्तों पोश्ण है इसमें इंक्लोड होता है क्या क्या नूट्रिャ चुवाइर्मेंट को सकता है वह मोजूद होते हैं mode of intake of food and बोजन को लेने के तरीके and it's utilizing in the body और सरीर में उससे कैसे कैसे utilize किया जाता है कैसे कैसे उसका उप्योग किया जाता है ठीक है he was studied in class 6 that food consists of many components आपने छटी class में बढ़ा होगा कि बोजन हो कई तरह के तत्तों से मिलकर ठीक है तो इस प्रकार आप उन सभी तत्वों का नाम लिख सकते है the component of food such as carbohydrate यानि carbohydrate है और complex substance एक जटील substance है एक जटील चीज है this complex substance cannot be utilized इनको एक सिदा utilize नहीं किया जा सकता, सिदा अप्योग नहीं किया जा सकता so देख है are broken down into simpler इनको छोटी-छोटी तत्वों में तोड़ा जाता है the breakdown of complex component of और इनके जो complex component है जटील जो तत्व है उनको छोटे में तोड़ा जाता है food into simpler simpler substance called digestion जब carbohydrate के carbohydrate के बड़े-बड़े अनों को छोटे-चोटे अनों में तोड़ा जाता है तो उसे क्या बोलते हैं digestion यान की पाचन यान की पाचन की रिया different ways of tasting taking food बोजन को लेने के बिए तरीके कौन-कौन से the mode of taking food into the body very different organism जो बोजन लेने के तरीके हैं वो अलग-अलग जीओं में अलग-अलग तरह के होते हैं bees यान की मधुमक्या है and hummingbirds hummingbirds the nectar of the plants ये क्या करते हैं पोदे के जो full होते हैं उन से अपना रस निकालते हैं infant of a woman जो मानव की जो भुरून है and many other animals और अन्य जो जमतु है feed on mother's milk वे अपने माता के दूद पेजिर बेकरते हैं बोजन के लिए snacks like the python swallow the animals कुछ ऐसे snacks है साप है वो क्या करते हैं दुसरे यहों को सिदा निकल जाते हैं they pray upon वे क्या करते हैं उनको अपने सिकार को सिदा निकलने का कारे करते हैं some aquatic animals और कुछ जली जीव है filter tiny food particles floating nearby and feed upon them तो वो क्या करते हैं अपने आर बार जो चोटे चोटे पार्टिकल सेकर्ड है जो तेरते रहते हैं उनको अपने बोजन के रूप में ले लेते हैं activity 2.1 है what is type of food and mode of feeding of the following animals यह जो animals दे रखे हैं इनका क्या क्या खाते हैं उनका mode क्या है मतलब क्या कौन सा तरीका है खाने का write down your observation अपने observation कोई में लिखना है इन गिवन टेबल यू में फाइंड दा लिस्ट ओव दा मोडल modes of feeding गिवन बिलो अमें